iPhone 7 Plus versus iPhone 7 detail camera comparison in 2024, क्योंकि दोनों के बैक पे जो हमें मेन कैमरा देखने को मिलता है वो एग्जैक्टली सेम है और फ्रंट कैमरा भी ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिलता है। तो प्रैक्टिकल लाइफ में दोनों के मेन कैमरा में वीडियोग्राफी में कितना डिफरेंस आता है और उसके साथ साथ फोटोग्राफी में कितना डिफरेंस है। और 7 प्लस में हमें पोर्ट्रेट लेंस देखने को मिलता है, तो क्या आप 7 से भी पोर्ट्रेट पिक्चर क्लिक कर सकते हो? सारा कुछ डिटेल में टेस्ट करते हैं, आ जाइए कैमरा सैंपल की तरफ।
ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों मोबाइल के मेन कैमरा के साथ हो रही है 1080p 60 fps के ऊपर, और ये वीडियो मैं एडिट करके लगाने वाला हूँ। अगर आप कुछ इस तरह की वीडियोस बनाना चाहते हैं जिसमें आपने खुद आके बोलने वाले हो या कुछ व्लॉगिंग टाइप करना चाह रहे हो, तो आपको इसका मैक्सिमम आउटपुट जो देखने को मिलता है कलर ग्रेडिंग के बाद, फुल वीडियो को ट्यून करने के बाद कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। तो दोनों के रिजल्ट में कितना डिफरेंस है आपको समझ आ जाएगी।
वाली वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों मोबाइल में 1080p 60 fps के ऊपर हो रही है, जो कि दोनों फ़ोन का बहुत अच्छा ऑप्शन देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फेस की डिटेल दोनों फ़ोन ऑलमोस्ट सेम कवर कर रहे हैं और बैक साइड से डायनेमिक रेंज भी सेम है। और एक बार घूम के मैं आपको दोनों के फ्रेम शिफ्ट दिखा देता हूँ, तो फ्रेम भी मुझे दोनों फ़ोन के ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पे शेडो एरिया भी है और लाइट भी आ रही है, तो आपको अच्छे से इसकी कलर की भी समझ आ जाएगी। और इस टाइम मैं चल भी रहा हूँ तो आपको आइडिया हो जाएगा कि चलते वक्त दोनों में से ज़्यादा स्टेबल वीडियो कौन सा मोबाइल रिकॉर्ड करता है। तो यहाँ पे आईफोन जो 7 है ना वो थोड़ा लाइट वेट है, जिसको हैंड में थोड़ा सा स्टेबल रखना इजी होता है, जबकि 7 प्लस को थोड़ा सा मुश्किल है स्टेबल रखना। और दोनों की अगर स्टेबलाइजेशन की फोकस की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मैं फोकस करके दिखा देता हूँ। पेड़ के ऊपर मैंने बैक साइड पर फोकस शिफ्ट किया, मैंने पेड़ पे फोकस कर दिया, तो दोनों का फोकस भी ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली मेन कैमरा से दोनों का रिजल्ट हमें सेम ही देखने को मिलने वाला है। और मैक्सिमम जूम की बात करते हैं तो दोनों मोबाइल ही हमें 3x तक मैक्सिमम जूम प्रोवाइड करते हैं अपने मेन लेंस के साथ। तो ये हमें चीज़ देखने को मिलती है। अब एक बार मैं आपको दोनों फ़ोन के 4K sample दिखाना चाहूँगा, क्योंकि दोनों फ़ोन 4K के ऊपर भी रिकॉर्डिंग करते हैं। वाली वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों मोबाइल में 4K 30 fps के ऊपर हो रही है, जो कि दोनों की मैक्सिमम वीडियो स्ट्रेंथ है रिकॉर्ड करने की। और यहाँ पे आप स्टेबलाइजेशन देख सकते हैं कि किसकी अच्छी देखने को मिल रही है। दोनों फ़ोन में मैं चल रहा हूँ और आपको आइडिया हो जाएगा। और एक बार मैं आपको फोकस भी दिखा देता हूँ कि दोनों फ़ोन में फोकस किस तरह का देखने को मिलता है। मैंने बैक साइड पर फोकस शिफ्ट किया, लीव्स पे फोकस कर दिया, तो फोकस स्पीड भी ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिलती है। और फ्रेम आप देख सकते हैं कि 30 fps के हिसाब से प्रॉपर फ्रेम है, कोई भी फ्रेम स्किप होता हुआ देखने को नहीं मिलता। और एक बार मैं आपको इनकी डायनेमिक रेंज ज़रूर दिखाना चाहूँगा। जब मैं किसी क्लोजअप शॉट के ऊपर फोकस करता हूँ तो आपको आइडिया हो जाएगा कि बैक साइड से डायनेमिक रेंज कैसी आती है। तो यहाँ पे मैंने फोकस कर दिया और आप देख सकते हैं कि दोनों की डायनेमिक रेंज हमें अच्छी देखने को मिल रही है। शेडो एरिया भी दोनों फ़ोन ऑलमोस्ट सेम ही कवर कर रहे हैं। अगर आपका वीडियो रिकॉर्डिंग का काम है तो डेफिनेटली आप अपने आधे पैसे बचा के iPhone 7 भी कंसीडर कर सकते हो, आपको वीडियो रिकॉर्डिंग में ऑलमोस्ट सेम रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर दोनों फ़ोन अपने फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम 1080p 30 fps तक वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं। दोनों की वीडियो रिकॉर्डिंग भी हमें ज़्यादा स्टेबल देखने को नहीं मिलती, लेकिन हल्की फुल्की स्टेबल ज़रूर है कि आप दोनों से अच्छे से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, आपको ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिलने वाला। एक बार मैं यहाँ पे बैक साइड पे अपनी हार्श लाइट ले आता हूँ तो आप देख सकते हैं कि दोनों की डायनेमिक रेंज ही स्ट्रगल कर रही है। और फ्रंट कैमरा में जहाँ पे मैं एक बार थोड़ी सी लाइट में चला जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी जो कमीज़ है उसके ऊपर थोड़ा ओवर ब्राइट कर गए हैं दोनों फ़ोन, जहाँ पे थोड़ी लाइट ज़्यादा पड़ी है तो कुछ इस तरह का रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। बाकी फ्रेम वगैरह 30 FPS के हिसाब से ठीक है। एक चीज़ मुझे अच्छी देखने को मिली है कि दोनों फ़ोन ही फ्रंट कैमरा से बिल्कुल नेचुरल ट्यून रख रहे हैं, जिसको बाद में हम किसी भी तरह से एडिट ज़रूर कर सकते हैं।
और फोटोग्राफी की बात करें तो यहाँ पे मैंने इसके मेन कैमरा के साथ सारी पिक्चर क्लिक की है। ये वाली पिक्चर जैसे कि हार्श लाइट में क्लिक की गई थी, आप देख सकते हैं कि दोनों का रिजल्ट मुझे ऑलमोस्ट सेम देखने को मिला है। शेडो एरिया भी सेम देखने को मिल रहा था और बैक साइड पे डिटेल ही सेम देखने को मिल रही थी। अगर आप साइड बाय साइड देख रहे हो तो मेरा नहीं ख्याल कि मैंने इतनी ज़्यादा अलग अलग सिचुएशन में जाके अलग अलग लाइटिंग कंडीशन में पिक्चर क्लिक की, कहीं भी कोई डिफरेंस देखने को मिला हो, मुझे कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिला कम से कम। जैसे कि इस वाली पिक्चर में हल्की सी डायनेमिक रेंज ज़्यादा बेहतर आ गई थी iPhone 7 plus की, वो भी कुछ चंद एक पिक्चर में हुआ था। जैसे कि मैंने ऑलमोस्ट 40 पिक्चर क्लिक की, 40 में से 3 से 4 पिक्चर ऐसी थी जिनमें 7 प्लस की डायनेमिक रेंज लाइटली ज़्यादा इंप्रूव देखने को मिली थी। वो हो भी सकता है कि लाइट कंडीशन का थोड़ा सा डिफरेंस आ गया हो, अदरवाइज मैंने क्लोजअप्स क्लिक की, बहुत ज़्यादा क्लोजअप क्लिक की ताकि मुझे कोई डिफरेंस देखने को मिले, तो डिफरेंस देखने को नहीं मिला। लेकिन यहाँ क्वेश्चन ही आता है, क्या आपको iPhone 7 plus आपके पास है और आपने iPhone 7 plus के साथ सिर्फ क्लोजअप एंड मेन कैमरा से पिक्चर क्लिक करनी है तो आप iPhone 7 को ही कंसिडर कर लीजिए, आपके 7 प्लस के ऊपर शिफ्ट करने वाले पैसे बचने वाले हैं। लेकिन अगर आप एक ऐसा पर्सन है जिसने मेन कैमरे को यूज़ ही नहीं करना, क्लोजअप क्लिक ही नहीं करनी, नॉर्मल फोटोग्राफी करनी ही नहीं है, सिर्फ आपने पोर्ट्रेट्स ही क्लिक करनी है, तो फिर तो किसी तरह से भी सेंस नहीं बनाती कि आप iPhone 7 की तरफ जाइए, आपको 7 प्लस कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि पोर्ट्रेट्स एंड ह्यूमन फोटोग्राफी में सिर्फ और सिर्फ हमारा 2x portrait ही यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट हम बहुत ही ज़्यादा कम यूज़ करते हैं फोटोग्राफी के अंदर, खासतौर पर ह्यूमंस वाली। अगर तो आप ऐसे पर्सन हैं जिसने क्लोजअप वगैरह क्लिक करने हैं तो आप बाय कर लीजिए 7, लेकिन अगर आपने सिर्फ पोर्ट्रेट क्लिक करने हैं तो फिर आपको 7 प्लस की तरफ जाना चाहिए। बाकी आप देख सकते हैं कि मेन कैमरा के साथ मुझे कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिला, सेम लाइटिंग कंडीशन थी, सेम डायनेमिक रेंज थी। और एक चीज़, दोनों की पिक्चर आपको काफ़ी ज़्यादा डल साइड पर लग रही होंगी क्योंकि ये विद आउट एडिटिंग है, लेकिन आप याद रहे कि एडिट करने के बाद आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। तो अगर आप एक अच्छे एडिटर हो तो आपको आईफोन में से कोई भी मॉडल कंसीडर कर लो, आप काफ़ी अच्छी पिक्चर के लिए एडिट कर पाओगे, क्योंकि इसमें हमें फुल रॉ फोटो देखने को मिलती है एंड बिल्कुल नेचुरल कलर देखने को मिलते हैं, जिनको हम बाद में किसी भी तरह से कलर ट्यून करें आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो सिंपल सी बात है, अगर आपने नॉर्मल फोटोग्राफी करनी है तो आप 7 बाय कर लीजिए, लेकिन पोर्ट्रेट लेनी है तो 7 प्लस बाय करिए।
तो दोनों के डिटेल कैमरा रिजल्ट आपने देखे। सिंपल सी बात है, अगर आपने वीडियोग्राफी के लिए बाय करना है, स्लो मोशन के लिए बाय करना है, कोई व्लॉग वगैरह रिकॉर्ड करना है, तो आपको हाफ कीमत में iPhone 7 देखने को मिल जाता है। आप डेफिनेटली iPhone 7 की तरफ जाइए। लेकिन अगर आपने पोर्ट्रेट्स लेने हैं, आपको फोटोग्राफी का ज़्यादा काम, तो फिर डेफिनेटली आपको 7 प्लस ही कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर हमें पोर्ट्रेट मोड देखने को मिलता है, 2x lens देखने को मिलता है, जो कि फोटोग्राफी में ज़्यादा जगह पर काम आता है। वीडियोग्राफी में 7 प्लस कहीं भी काम नहीं आने वाला आपको। हाँ, iPhone 7 आपको वीडियोग्राफी में ऑलमोस्ट सेम रिजल्ट देता है जैसे कि आपको 7 प्लस देता है। अब अगर फ्रंट कैमरा की बात करते हैं तो दोनों का रिजल्ट मुझे ऑलमोस्ट सेम देखने को मिला, फोटोग्राफी में भी वीडियोग्राफी में भी। तो फ्रंट कैमरा से आप सेम ही रिजल्ट लेने वाले हो। तो डेफिनेटली अगर आपने 2024 में दोनों में से कोई फ़ोन कैमरा के लिए बाय करना है तो पहले नंबर पर आप 7 एंड अगर आपने फोटोग्राफी करनी है तो 7 प्लस। लेकिन अगर आप एक अच्छा कैमरा ढूंढ रहे हो तो दोनों फ़ोन ही आपके लिए नहीं है। सिर्फ ये है कि अगर आप आईफोन ही कंसिडर करना चाहते हो तो आप इन दोनों फ़ोनों को बाय कर सकते हो। बाकी इस तरह की वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। किसी किस्म का कोई क्वेश्चन रहेगा नीचे कमेंट में जरूर पूछ सकते हो। अपने भाई को दीजिए इजाजत, मिलते हैं किसी नेक्स्ट और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।